हालो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर मौनज कुमार सर्मा और आपके अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर सर्मा इंग्लिस गुरू में आपका हार्दिक स्वागत है मेरे पिछले वीडियों में हमने प्रजेंट इंडेफिनेट टैंस पर विस्तार से चर्चा की थी आज हम प्रजेंट इंडेफिनेट टैंस से रिलेटेड ही कुछ महत्वपूर्ण प्रयोग शम इंपोर्टन्ट यूजेज का यहां पर अध्यन करेंगे तो देखिए दोस्तों जो पैचान अमने पड़ी थी कि वाक्या के अंत में ता है ती है ते है ता हूं लिखा हुआ होगा तो ही प्रजेंट इंडेफिने टेंस होगा वो बातें यहां पर भी लागू है लेकिन इनका प्रयोग है कुछ special जो sentences है उनमें किस प्रकार से किया जाता है ये भी हमारे लिए जानना बहुत ही जरूरी है आप जानते हैं दोस्तों इंग्लिस में present इंडेफिने टेंस और past इंडेफिने टेंस ये दोनों ही TENS अपने आप में बहुत ही महत्पून TENS हैं, बहुत ही इंपोर्ट TENS हैं हर exam में, हर competitive exam में, board exams के अंदर इन से related कई प्रकार के questions पूछे जाते हैं तो इनका deeply अध्यन, deeply steady हम यहाँ पर करना चा रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहली बात जो है कि present indefinite का यूज कहां पर होता है वो है with habitual regular actions, habitual आदितन regular नियमित कारिय, व्यक्ति आदतन जो कारिय करता है, जो काम करने की व्यक्ति की आदत है, उन समस्त कारियों में present indefinite tense का प्रियोग किया जाता है, नियमित कारिय, यदि कोई व्यक्ति regular कोई कारिय कर रहा है, तो उस कारिय में भी हम present indefinite tense का ही प्रियोग किया करते हैं, जैसे एक्जामपल देखिए इसमें राम स्लिप्स डेली विद हिज ग्रेनी राम रोजाना अपनी दादी के साथ सोता है तो रोजाना अपनी दादी के साथ सोता है तो ये उसकी आदत बन चुकी है आदत भी है क्यों डेली अपनी दादी के साथ सो रहा है और वैसे नियमित मुझे प्रतिदिन कारी हो रहा है तो ऐसे वाक्यों में हम प्रजेंट इंडेफिनेट का प्रियोग करते हैं और प्रजेंट इंडेफिनेट का प्रियोग करने के यहां पर देखिए राम संगुल doubleitt था अफर्मिटिव अ सेंटेंज है तो वर्प की फर्स्ट फोर्म में ऐसे आइस लगा, slip से हाँ पर हो गया, second, I go to school daily, मैं रोजाना school जाता हूँ, daily, नियमित कारिक किया जा रहा है, per day he goes to school, तो नियमित रूप से जो भी कारिक किये जाते हैं, उन कारियों में भी present indefinite का प्रियोग होता है, I go to school daily, तो देखिए, I plural subject था, affirmative है तो affirmative में helping वर्ब आती नहीं है, तो plural subject के साथ वर्ब की केवल first form काम में आती है, उसमें ऐसे yes नहीं लगता, तो I go to school daily, यह हमारा वाक्य हो गया, बर्स fly in the sky, पक्षी आकास में उड़ते हैं, in the sky fly उड़ते हैं, तो यह पक्षियों की आदत है, कि वो आकास में उड़ते हैं, तो यहाँ पर आदतन कारियों होने के कारण present indefinite tense का प्रियोग हुआ है, तो दोस्तों आप इस बात को अच्छी तरह से ध्यान रखेंगे, कि ह हमारे द्वारा जो भी habitual कारी किये जाते हैं, जिन कारियों को करने की हमारी आदत है, आदत वस जिन कारियों को हम करते हैं, या नियमित रूप से, लगातार यदि हम किसी कारे को करते हैं, नियमित रूप से, तो उनमें हम present indefinite tense का प्रियोग करते हैं, तो इस पर ध्यान केवल वर्ग की फर्स फोंग काम में लेते हैं और negative, interrogative, interrogative plus negative में helping वर्गती है singular के साथ does और plural के साथ do और do और does का प्रियोग हो जाने के बाद में चाहे subject कैसा भी हो, चाहे singular हो चाहे plural हो, दोनों ही प्रकार के subject के साथ केवल और केवल अगर की फर्स फोंग काम में आती है ये पहली बात हो गई, दूसरी बात हम देख रहे हैं, दूसरा यूज़ हम देख रहे हैं विद यूनिवर्सल तूथ जो सार्व भूमिक सत्य है जो सब की नजर में सत्य बात है ऐसे वाक्यों में भी हमेशा present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है जो काम आज से हजारों साल पहले भी ऐसे ही हो रहा था आज भी ऐसा ही हो रहा है और भविश्य में भी इसी प्रकार से होगा उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन होने की गुंजाईस नहीं है, ऐसे जो प्रत्वी सूर्य के चारों और चक्र लगाती है इसलिए यहाँ पर प्रत्वी के चारों और चक्र लगाता है तो यहाँ यह यूनिवर्सल तुरुथ है इस कारण से यहाँ पर प्रत्वी इंडेफिनेट टेंस का प्रयोग हुआ है और भी इस प्रकार जैसे देशन राइजे जिन्दा इस्ट सूर्य पूरों दिसा में उपता है देशन सेट्स इन दा वैस्ट सूर्य पस्चिन दिसा में चिपता है तो यूनिवर्सल तुरुथ वाले सेंटेंसे के अंदर भी हम प्रजेंट इंडेफिनेट टेंस का प्रयोग करते हैं थर्ड प्रयोग हम देख रहे हैं विद फ्यूचर प्लान्ड प्रोग्राम्स भावी नियोजित कारिक्रम यदि हम भविष्य में होने वाले किसी कारिका आज ही प्लान बना लेते हैं फ्यूचर प्लान्ड प्रोग्राम्स कि कल मुझे जैपुर जाना है या अगले महिने की पांसतारिक को मैं दिल्ली जाऊंगा या अगले सनीवार को मैं पाउटा आऊंगा इस तरह यदि हम पहले से ही कोई फिक्सड प्लान बना लेते हैं उसमें हमेशा प्रजेंट इंडेफिनेट टेंस का प्रयोग होता है तो देखियो देश्टों देप्रसीडेंट विजिट से जैपुर तुमारो प्रसीडेंट राष्ट्रपती विजिट से जैपुर जैपुर आएंगे तुमारो कल राष्ट्रपती महोद है कल जैपुर आएंगे यह फ्यूचर इंडेफिनेट है फ्यूचर टेंस है लेकिन ये पहले से ही उत्तै कर लिया गया था ये पहले से ही प्लांड है कि राश्ट्रपती महोदै कल जैपुर आएंगे तो भविष्य के किसी कार्य की यदि पहले से ही कोई योजना बना ली जाती है एक निश्चित योजना बना ली जाती है और उसके लिए भी हम हमेशा प्रजेंट इंडेफिनेट टेंस का ही प्रियोग करते हैं तो देप्रसीडेंट विजिट से जैपुर तुमारो माई अंकल रिटायर्स नेश्ट मंथ मेरे चाजा जी अगले महिने रिटायर हो जाएंगे तो फिक्स है यह फिक्स हो चुका कि अगले महिने इनका रिटायर्मेंट है इस तारिक को इस डेट को इनका रिटायर्मेंट है तो यदि पहले से ही भविश्य के किसी कार्य का प्लान टैक कर लिया जाता है तो वहाँ पर ऐसे कार्यों के साथ हम हमेशा present indefinite tense का प्रियोग करते हैं फॉर्थ देखिए the newspaper headlines समाचार पत्रों की जो headlines है सुर्खिया समाचार पत्रों के अंदर जो headlines आती है उन headlines में हमेशा present indefinite tense का प्रियोग किया जाता है जैसे government decides to regularize the private colonies chief minister chief minister ने कहा कि सरकार ने private जो colony है निजी जो colonia है उनको regularize किया जाएगा किया जाएगा future tense है future के बारे में बताया जा रहा है आपर लेकिन अख़बार की यदि सुर्खियों के अंदर इस वाक्य को लेना है तो future के कारियों को भी present indefinite के माध्यम से ही शो किया जाता है तो government decides to regularize the private colonies chief minister for example वर्तमान में हम देखे pollution increases COVID-19 pollution pollution COVID-19 को बढ़ाएगा बढ़ा रहा है तो वहाँ पर हमने देखा आख़बार के माध्यम से बता रहे हैं newspaper के माध्यम से बता रहे हैं तो pollution increases COVID-19 इस तरीके से newspaper की headlines में भी present indefinite tense का ही प्रियोग किया जाता है फिफ्थ यूज हम देख रहे हैं cognition knowing verbs के साथ जानने वाली जो क्रियाएं हैं उन क्रियाओं के साथ हमेशा present indefinite tense का ही प्रियोग किया जाता है तो ये cognizor verbs कौन कौन सी हैं तो देखिए दोस्तों know, suppose, remember, forget, believe, mean, think, understand, trust आदी जो क्रियाएं हैं ये knowing verbs हैं और knowing verbs के साथ में हमेशा present indefinite tense काम में लिया जाता है जैसे देखिए do you believe in code क्या तुम भगवान में विश्वास करते हो believe वर्व आई है इसके अंदर इसलिए इसमें present indefinite tense का प्रयोग किया गया है ऐसा नहीं होगा कि I am believing in God मैं भगवान में विश्वास कर रहा हूँ इनका continuous form नहीं होगा अगर कोई व्यक्ती बोल रहा है कि मैं भगवान में विश्वास कर रहा हूँ तो भी इसका सही जो translation है वो यह होगा I believe in God I am believing in God यह है गलत होगा तो इन वख के साथ में present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है जैसे मैं समझ रहा हूँ और मैं समझ रहा हूँ आप क्या कहना चाते हैं तो मैं समझ रहा हूँ I am understanding नहीं होगा I am understanding नहीं होगा क्या होगा मैं समझ रहा हूँ continuous है present continuous लेकिन इसका knowing verb में हमेशा present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है तो मैं समझ रहा हूँ कहने के बावजूद भी translation क्या होगा इसका I understand I am understanding नहीं होगा I understand what do you want to say इस तरीके से ध्यान रखेंगे कि cognition knowing जो verbs हैं उनके साथ हमेशा present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है think है मैं सोच रहा हूँ तो I am thinking नहीं हम बोल रहे हैं मैं सोच रहा हूँ इसके बावजूद भी translation जब इसका करेंगे तो क्या होगा I think वह सोच रहा है वह question का answer सोच रहा है तो ऐसा नहीं सोच रहा है देखकर क्या आप कर दो कि he is thinking the answer of the question that's wrong he thinks he thinks the answer of the question he thinks the solution of the question इस तरीके से प्रयोग किया जाता है तो दोस्तों इन verbs को आप याद कर लीजिए इस का स्कीन सोच ले लीजिए कि इन knowing verbs के साथ में present definite tense का ही प्रयोग होता है next six तब देख रहे हैं verbs of emotion हमारी जो भावनात्मक जो क्रियाएं है हमारे भावों से जुड़ी जो क्रियाएं है उन क्रियाओं के साथ हमेशा present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है हमारे भावों की जो क्रियाएं है love है hate है anger fear desire hope like want wish mind prefer पर ये जो भावनात्मक क्रियाएं है इन समस्त भावनात्मक क्रियाओं के साथ present indefinite tense का ही प्रयोग किया जाता है I hope for the best result मैं अच्छे परिणाम की आशा कर रहा हूँ कर रहा हूँ it's present continuous tense लेकिन हमने क्या पढ़ा कि जो verbs of emotion होती है भावनात्मक जो क्रियाएं है वो हमेशा present indefinite के अंदर ही काम आती है तो इसका क्या होगा I hope for the best result I am hoping नहीं होगा ये जो verbs हैं verbs of emotions verbs of cognition ये चाहे continuous का वाक्य ही होगा अर्थ के इसाब से हिंदी के इसाब से लेकिन जब इसका English में translation करेंगे तो केवल present indefinite tense में ही इनका अनुवाद किया जाएगा तो दोस्तों इसको आप write down कर लीजिए या इसका screen shot लीजिए ये बहुत ही important rule है ये आगे तक आपके काम आएगा एवन्थ verbs of perception आउगोधनात्मक जो क्रियाएं हैं उन क्रियाओं के साथ भी present indefinite tense काम में लिया जाता है जैसे notice, see, watch, feel, hear, smell, taste, etc यदि ये वर्व हम काम में ले रहे हैं तो इन वर्व के साथ में कभी भी continuous tense काम में नहीं लिया जाएगा वहापर हमेशा हम present indefinite tense काम में लेंगे जैसे I notice your problem मैं तुम्हारी समस्या को देख रहा हूँ present continuous का वाक्य है लेकिन notice verb का use करने के कारण हम यहाँ पर notice verb के कारण present indefinite tense काम में आएगा तो I notice your problem तो इन वर्व को आप ध्यान रखें notice, see, watch, feel, hear, smell, test, etc इन वर्व के साथ में present indefinite tense काम में लिया जाता है इसके अलावा, appear, seem, resemble, matter, consist of, contain, deserve आदी जो verbs हैं इनके साथ भी present indefinite tense काम में लिया जाता है जैसे, see, appears to be an actress वह एक अभीनेत्री लग रही है उसको उमने देखा तो वह एक अभीनेत्री लग रही है वह एक actress लग रही है present continuous है हिंदी के साथ से लेकिन इसका अगरे जी में translation करेंगे तो हमें पता है कि appears यदी सब्दाता है seem यदी सब्दाता है resemble यदी सब्दाता है तो इन सब्दों के साथ है present indefinite tense ही प्रियोग में लिया जाता है तो इसका translation हो गया he appears to be an actress that jug contains water जग में पानी है जग में पानी है मनलब जग पानी से बरा हुआ है तो contains सब्दों के गारण बरा हुआ है continuous जग में पानी है इसका मनलब जग पानी से बरा हुआ है present continuous tense है लेकिन contain वर्व का यूज होने के गारण present indefinite में ही वाक्य बनेगा the jug contains water इस प्रकार से हम present indefinite tense का प्रियोग किया करते हैं तो दोस्तों इसका screenshot ले लीजे या इसे write down कर लीजे ये बहुत ही महत्वण प्रियोग है जो present indefinite tense के अंतरगत हम करते हैं सर्त वाले वाक्यों में हम present indefinite tense का प्रियोग करते हैं conditional sentences conditional sentence में भी present indefinite tense का प्रियोग किया जाता है जैसे कठिन परिश्रम करो यदि तुम पास होना चाते हो एक कठिन परिश्रम करो ordered तो उजाएगा work hard इसका उजाएगा work hard यदि इफे तुम पास होना चाते हो चाते हो ते हो दिखावारा है इफे यू प्रूरल सब्जेक्ट है इफे यू वान्टू पास यदि तुम पास होना चाते हो तो कठिन परिश्रम करो मनलब ऐसी सर्थ जो पूरी हो सके जिसको पूरा करने के लिए हमारे पास समय हो जिसको पूरा करने के लिए हमारे पास आउसर हो तो बी फुल्फिल्ड तो बी फुल्फिल्ड जो कंडिशन होती है उसमें प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का प्यूग किया जाता है जैसे यदि तुम पढ़ोगे यदि तुम पढ़ोगे तो पास जाओगे देखे दोनों में यहाँ भी गे लिखआओ आँ यहाँ भी गे लिखाओ आँ रहा है इसका मानलब यह navy future tense है लेकिन यदी condition यदी लिखाओ है तो conditional sentence है यदी वाक्ये में यदी सब्द का प्रियोग हो रहा है तो इसका वाला वो condition sentence है और वो condition यदि पूरी हो सके उसको पूरा करने के लिए यदि हमारे पास समय है ऐसी condition में हम present indefinite का प्रियोग करते हैं कौन से में? इफ वाले sentence में जो इफ वाला जो sentence है उसमें present indefinite tense का प्रियोग किया जाता है और next वाले में आएगा future indefinite tense जो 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 यदि तुम पढ़ोगे तो क्या हो गया? if you read इफ वाले वाक्य में present indefinite tense काम आएगा if you read यदि तुम पढ़ोगे और next वाले में आएगा future indefinite you will pass तो ये present indefinite tense से संबन देते हैं कुछ महत्वपूर्ण यूजेश थे जिन को आना हमारे लिए बहुत ज़री है exam की तरश्टी से भी बहुत important है तो ये अच्छी तरह से आप learn करें और या जी जोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे like और share करें और अन्त में मेरे latest updates पात करने के लिए बैल आइन करन को आवे से प्रेस करें Thank you अच्छी तरह से प्रेस करें